वेल्कम बेक पो माई चानल मैं हूं अजली और आपका अच्छी लगती है अगर आप इस ट्रिक से बनाएंगे तो आपको और भी जाद अच्छी लगेंगी यह ना ज्यादा हम लोग की गाड़ी है ना ज्यादा पतली है बहुत ही टेस्टी है और थोड़ी स्पाइसी भी है तो इसको टेस्ट करके बताती हूं बहुत जाए टेस्टी और बहुत ही है अगर आप भी खाएंगे तो अपनी फैमिले को ज़हूर ही पसंद आएगी आप ज़रूर सर्पे ट्राइ करें और गाइस अभी तक जोनों ने मेरे सेनल सब्सक्राइब नहीं किया और प्लीज कर करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक तो बनता है तो देखते हैं वीडियो कैसा बनाएं आज हम लोग बनाएंगे होटल स्टाइल बहुत ही टेस्टी सबजी अगर आप इसको घर पे बनाएंगे तो आप येकिन मानी होटल से भी ज्यादा टेस्टी सबजी बनेगी है तो हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं तो देख सकते हैं कि मैंने आलू लिए आलू मैंने तीन से चार लिए और इनको पानी के अंदर भीगो दिया है इस तरीके से वरना हम लोग के आलू है वो काले पट जाएंगे ये मैंने गोबी काट लिए आप इसको मोटी पीस में गौबि योफ से बनाएंगी तो फट्टा फट्टा अम लोग की कोई बात नहीं होगी तो ये मैंने डाल दिये गोबि अब इसके अंदर आलो डाल देंगे पानी से निकालके तो मैंने आलू भी डाल दियें तो इसके अंदर हम लोग एक से दो ग्लास पानी के डालेंगे तो दो ग्लास मैंने पानी के डाल दियें तो हम लोग को जब तक पानी उपर तक नहीं आ जाए तब तक डालना है तो यहां पर तीन ग्लास भी उज़ कर सकते हैं मैंने हल्दी लिया आदी चम्मच यह मैंने टेस्टे को रिंग नमक लिया है यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम लोग की सब्जी है उसका फ्लेवर भी अच्छा आएगा आप अगर इसको बोईल करेंगे अगर हल्दी और कड़ाई लिए कड़ाई के अंदर और डाल देंगे वह में बहुत कम यूज करना है और यह मैंने लसुन लिया है प्याज लिया और हरी मिर्च लिये अब देख सकते हैं पैन अच्छे से गरम हो चुका है तो हम लोग मसाले डालेंगे इसके अंदर जीरा डालेंगे जीरा घखके पका लिए अच्छे से जिनिया अच्छे से अंदर अच्छे से म tikinter 않ते this लोग मिल्च बढ़ाडर लिया एकि मिलिया हो यह तो सभी को अच्छे से पका ने के लिए रख देंगे कि इस तरही से मिक्स करके और इसके डटके रख देंगे हम लोग अब चेक करते हैं तो हम देख सकते हैं मसालव अग्दम त्यार हो चुका है है मैंने एक से दो टेमाटर काटे थे वह बिसको अंदर डाल के तैसे हम लोग को इस अच्छे से पका ले Karma टामाटों को भी तो अच्छे से फिर्स फिर्टस को ढख़े से पका लेंगे तो हमारी जू सीटी ऐ応ो आ चुकी एक और ये देख सकते हैं आलो और गोब अच्छे से पक चुके हैं तो अगर आफ फ्राइ करके इसके अंदर boil करके अगर आप डालेंगे फ्राइ करने के लिए तो बहुत ही जल्दी हम लोग की जो सबजी हो तयार हो जाएगी तो देख सकते हैं यह मैंने निकाल लिया है बाउल के अंदर उसका पानी बेचे से निकल चुका एकदम गरम है यह तो देख सकते हम लोग का मसालय है वो एकदम तयार हो चुका है तो इसके अंदर जो आलों और गोबी है पके है इनको डाल देंगे अगर आपको इसको अंदर ग्रेवी सबजी बनानी है तो आप इसके पानी भी डाल सकते हैं इसके अंदर तो देख सकते हैं एकदम सूखी तो बन चुकी है अगर आपको सूखी चाहिए तो आप इसको इस तरीके से ही कर सकते हैं अगर आपको गीली चीए तो सूखी को हम लोग 5 मिनिट के लिए अच्छे से फ्राइए कर लेंगे जिससे इसके अंदर मसाला एड़ हो जाए और हम लोग का जो अलूर गोवी का जो हम लोगों ने बोईल किया था वो पानी था इसके अंदर डाल के अच्छे से मिक्स कर अगर आप इसको घर पे इस ट्रिक से बनाएंगे तो यकीन मानिए होटल से भी धाबे से भी ज्यादा टेस्टी सब्जी बनेगी तो देख सकते हैं मैंने सर्फ करने के लिए धनिया डाल दिया धनिया से भी इसका टेस्ट है और इसकी जो खुश्वा बहुत ज्यादा अच आप गैस बंद कर सकते हैं और देख सकते हैं सब्जी एकदम तयार हो चुके इसके अंदर खुश्वा भी बहुत अच्छी आ रही है तो धनिया से इसको सर्फ कर लेंगे एकदम और हमारी सिंपल तरीके से सब्जी तयार है